मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो उस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक कंप्लीट स्क्वायर शेप बनाती हुई नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो फिंगर्स काफी अच्छी लेंथ में है और फिंगर्स के बीच में काफी सारी गैप्स नजर आ रही हैं। आपको दिखाना चाहूंगा यहां पर कुछ इस तरह से आप यहां पर देखेंगे आपको क्लियर गैप नजर आएंगे। इस तरह के गैप्स का होना दर्शाता है कि नेटिव काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट नेचर का रहेगा। इस तरह के गैप सभी फिंगर्स के बीच में मौजूद हों तो ऐसे व्यक्ति किसी के अंडर रहकर काम कर पाना पसंद नहीं करते। काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट नेचर रहती है, थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव रहने की संभावनाएं, लेकिन निर्णय लेने की काफी अच्छी काबिलियत भी ऐसे व्यक्ति के भीतर होती है। और अगर देखा जाए फिंगर्स की लंबाई को तो शनि फिंगर आप यहां पर देख सकते हैं काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है, बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर, जो यहां पर दर्शाती है कि काफी हार्ड वर्किंग नेचर रहेगी। ऐसे व्यक्ति बहुत ही मेहनती होते हैं और साथ ही साथ डिसिप्लिन्ड होते हैं। हर काम को पूरा करने में जी जान लगा देने वाली काबिलियत इनके भीतर रहती है और अनुशासन प्रिय होते हैं, न्याय प्रिय होते हैं। इस तरह का स्वभाव व्यक्ति का रहता है जब शनि फिंगर लंबी हो और स्ट्रेट हो। साथ ही साथ यहां पर सूर्य फिंगर की लंबाई को अगर देखा जाए तो वो भी कम नहीं है। ये सूर्य फिंगर है, ये यहां पर लंबाई में शनि फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुंचती हुई। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज देता है। ऐसा व्यक्ति एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की तरफ काफी ज्यादा आकर्षित रह सकता है। इस तरह की चीजें करने में जो जैसे म्यूजिक है, एक्टिंग है, ऐसी चीजों में काफी अच्छी रुचि ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनकी सूर्य फिंगर अच्छी लंबाई में हो। और सूर्य फिंगर का ज्यादा लंबाई में होना नेटिव को रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति रिस्क लेने से बिल्कुल भी नहीं घबराते और लाइफ में कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क ले बैठते हैं और अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी रहते हैं, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं। ऐसी चीजों में अपना धन लगाने की रुचि भी इनके भीतर रह सकती है।
बात करते हैं इनकी इंडेक्स फिंगर की, यानी कि गुरु की फिंगर। यह फिंगर आप देखोगे, ये फिंगर अगर लंबी हो, स्ट्रेट हो, तो व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहती हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस फिंगर की लंबाई को। ज्यादातर लोगों के हाथ में यह सूर्य फिंगर तो लंबी होती है, लेकिन यह फिंगर शॉर्ट होती है। लेकिन इनके हाथ में ये दोनों फिंगर्स काफी अच्छी लंबाई में और इक्वल लंबाई में नजर आ रही हैं। और ये फिंगर अगर बृहस्पति फिंगर अगर लंबाई में हो तो नेटिव की लीडरशिप क्वालिटी तो स्ट्रांग होती ही है, साथ ही साथ इनकी स्पिरिचुअलिटी का लेवल भी अच्छा रहता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों को लीड करने की क्वालिटीज रखते हैं, एक टीम को मैनेज करने की काफी अच्छी काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर आ जाती है जब ये वाली फिंगर, इंडेक्स फिंगर अच्छी लंबाई में हो। आगे बात करते हैं इनकी मरकरी फिंगर की। आप देख सकते हैं काफी अच्छा गैप है इन दोनों फिंगर्स में। खास तौर पर जब इन दोनों फिंगर्स में अच्छा गैप बन रहा हो तो नेटिव रिबिलियन टाइप की क्वालिटी रखता है, थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव और जिस काम को करने के लिए ऐसे व्यक्ति ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं, इस तरह का नेचर रहता है। और दूसरों से खास तौर पर दूसरों की राय ना मानना, अपनी मर्जी करना, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाली पर्सनैलिटी रहती है ऐसे व्यक्ति की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फिंगर जो है अच्छी लेंथ में है, बेशक बहुत ज्यादा लंबाई नहीं है, क्योंकि अगर ज्यादा लंबी हो तो यह फिंगर सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंस तक पहुंचनी चाहिए। मीडियम लेंथ में इस रिंग फिंगर को कहेंगे तो कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहेंगे और इवन बिजनेस एक्यूमेन भी अच्छा रहता है ऐसे व्यक्ति का जिनकी यह फिंगर स्ट्रांग हो। बहुत ज्यादा शॉर्ट यह फिंगर नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर यह फिंगर मीडियम साइज में नजर आ रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनके सभी माउंट साइज सेट हैं, कोई भी माउंट यहाँ पर लो सेट नहीं हो रहा, सभी माउंट्स को बहुत अच्छी स्पेस मिलती हुई दिखाई पड़ रही है। आप देख सकते हैं ये इनका गुरु माउंट है। अगर इतने एरिया को जितना मैंने सर्कल किया आप देखोगे तो ये आपको उठा हुआ ऊपर की तरफ उभरा हुआ माउंट नजर आएगा। गुरु माउंट का उभरा हुआ होना व्यक्ति को बहुत अच्छी नॉलेज देता है। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप अंगूठे के ऊपर देख सकते हैं कंप्लीट आंख जैसी आकृति आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसको हम बुद्धाज आई कहते हैं। बुद्धाज आई का चिन्ह हाथ पर मौजूद हो और गुरु पर्वत यानी कि ये वाला जो एरिया है उभरा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति नॉलेज के मामले में लकी रहते हैं, ज्ञान हासिल करते हैं, खासतौर पर स्पिरिचुअलिटी के मामले में बहुत अच्छे रहते हैं, सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है, आने वाली घटनाओं का पूर्वानुमान बखूबी लगा सकते हैं। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो या किसी अपने रिलेटिव या खास मित्र के साथ होने वाला हो, उसका पहले से ही इनको पता चल जाता है, पूर्वानुमान हो जाता है। और काफी लॉयल एंड ऑनेस्ट टाइप की पर्सनैलिटी भी रहती है जब ये पर्वत यानी कि गुरु पर्वत उभरा हुआ हो। तो यहाँ पर इनका बृहस्पति बहुत अच्छा नजर आ रहा है, शनि लेकिन यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है। आप इस पर्वत को देखेंगे ये आपको अंदर की तरफ दबता नजर आएगा। आप कंपेयर कर सकते हैं दोनों माउंट्स को। तो शनि अगर दब रहा हो तो नेटिव को लाइफ में काफी संघर्ष भी करना पड़ता है, काफी मेहनत करनी पड़ती है, अपने कंफर्ट जोन से निकल कर काम करना पड़ता है। तो शनि पर्वत का उभरा हुआ होना व्यक्ति को आलसी भी बनाता है, लेकिन ये पर्वत अगर दबा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति मेहनती होते हैं। यहाँ पर इस इस पर्वत के बारे में दोनों ही चीजें हैं, कुछ अच्छी चीजें हैं कि ऐसा व्यक्ति हार्डवर्किंग होगा, लेकिन साथ-साथ ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकल कर काम करना पड़ता है। अगर हम बात करें इनकी भाग्य रेखा की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक फिश का सिंबल बनता हुआ और साथ ही साथ इसी से एक रेखा शुरू होकर यहाँ तक पहुँचती हुई। अगर यही रेखा आगे एक्सटेंड हो जाती है तो और अच्छे प्रभाव आप देख सकते हैं। ये रेखा अगर कुछ इस तरह से यहाँ तक पहुँच जाए तो ये बहुत ज्यादा लकी हो जाती है, लेकिन यहाँ पर यह थोड़ी शॉर्ट है, लेकिन इसका प्रभाव इनको जरूर मिलेगा। अगर एक अच्छी भाग्य रेखा हाथ में हो तो नेटिव का भाग्य साथ देता है, तो लाइफ में प्रोग्रेस की काफी अच्छी जो इसके बेनिफिट हैं वो व्यक्ति को जरूर मिलते हैं। लेकिन 36 की एज तक यह रेखा इनको बेनिफिट देती है, उसके बाद स्ट्रगल थोड़ी ज्यादा बढ़ेगी और खुद की मेहनत से ही आगे इनको बढ़ना पड़ेगा। और अगर हम मनी ट्रायंगल की बात करें तो मनी ट्रायंगल यहाँ पर कंप्लीटली बंद नहीं हो रहा, तो इसलिए धन आएगा जरूर, लेकिन रोक कर रख पाना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि तीन रेखाओं से मनी ट्रायंगल बनता है। ये एक सबसे पहली रेखा तो यही भाग्य रेखा होती है, दूसरी ये वाली रेखा Mind लाइन अगर इस तरह से लंबी हो, और तीसरी ये जो रेखा शुरू हो रही है ये भी अगर इस तरह से क्रॉस कर जाए, ये तीन रेखाएँ अगर इस, इस तरह से एक ट्रायंगल बना दें तो इसको हम मनी ट्रायंगल कहते हैं। तो वो चीज यहाँ पर थोड़ी सी कमजोर हो रही है, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, ये रेखा यहाँ तक पहुँच पा रही है बस, और ये रेखा भी यहाँ तक पहुँच पा रही है, और बीच में एक बड़ा गैप यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से धन की जो इनकम है वो अच्छी रहेगी, लेकिन खर्चे काफी अधिक रहने की संभावनाएँ। बात करते हैं इनके सूर्य पर्वत की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका जो सूर्य माउंट है बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है, बिल्कुल भी उभरा हुआ माउंट नहीं है। सूर्य रेखा का अभाव है यहाँ पर। सूर्य रेखा कुछ ऐसी रेखा होती है, कई बार यह यहीं पर शुरू होती है, या कुछ लोगों के हाथ में ये रेखा थोड़ा नीचे से शुरू होती है, यहाँ से शुरू होकर इस तरह की एक रेखा हाथ में मौजूद हो तो इसको सूर्य रेखा कहा जाता है। ये एक्चुअल में फेम की लाइन है। इस तरह की रेखा होने से पॉलिटिकल फेम मिलता है और लोगों के बीच में बहुत अच्छी पहचान ऐसे व्यक्ति की समाज में बन जाती है। तो यहाँ पर थोड़ी दिक्कतें रह सकती हैं, यश मिलने में, पहचान मिलने में थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं, बहुत ज्यादा स्ट्रगल करने के बाद वो चीज मिलती है। जब ये रेखाएँ मौजूद नहीं होती तो ऐसा नहीं है कि वो चीजें मिल नहीं पाती, लेकिन थोड़ी मुश्किल से मिल पाती हैं, थोड़े संघर्ष से मिल पाती हैं। तो यहाँ पर सूर्य रेखा का अभाव भी नजर आ रहा है। मरकरी की बात करें तो मरकरी माउंट यहाँ पर उभरा हुआ है, जिस वजह से अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स और अच्छा बिजनेस एक्यूमन रहने की संभावनाएँ हैं। और अगर हम बात करें इनकी हार्ट लाइन की, तो आप यहाँ पर देखेंगे हार्ट लाइन कुछ इस तरह से हल्की ओवरलैप होकर इस तरह से एक हल्का विष्णु सिंबल बनाती हुई भी नजर आ रही है। इस तरह का जो चिन्ह रहता है जो यहाँ पर आपको बनता हुआ नजर आएगा, इसे हम विष्णु सिंबल या we symbol कहते हैं। और जिन लोगों के हाथ में यह चिन्ह बनता है ऐसे व्यक्ति काफी तरक्की कर पाते हैं। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर तरक्की करने की कोशिश करे तब लाइफ में बहुत सारी अड़चने आ जाती हैं और तरक्की रुक सकती है। जिनके हाथ में ये चिन्ह होता है, मैं हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि ईमानदारी से काम करते रहें तो आपकी लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की आपको जरूर देखने को मिलेगी। और आप यहाँ पर एक चीज और देखेंगे, इनकी जो हार्ट लाइन है इसमें हल्की सी ओवरलैपिंग आपको नजर आएगी इस एरिया में। हार्ट लाइन में ओवरलैपिंग का होना दर्शाता है कि हार्ट से संबंधित दिक्कतें आ सकती हैं और लव अफेयर में धोखा मिलने की संभावनाएं रहती हैं। जब हार्ट लाइन में किसी तरह का कोई ब्रेक आ रहा हो तो इन सब चीजों से थोड़ा सा इनको ध्यान रखना पड़ेगा। लेटर एज में चलकर हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स और ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें परेशानी भी दे सकती हैं। बात करते हैं इनकी Mind लाइन की, तो आप देख सकते हैं जो Mind की लाइन है यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट है और एक अच्छा गैप, जैसे मैंने ऑलरेडी बताया कि जब इन फिंगर्स में गैप होता है और Mind की लाइन और Life Line के बीच में भी गैप होता है, तब यह पुष्टि हो जाती है कि ऐसा व्यक्ति बहुत ज्यादा इंडिपेंडेंट ख्यालों का होगा, जिद्दी स्वभाव और छोटी एज से ही अपने डिसीजंस लेने वाला होगा। इस तरह की नेचर इनकी Mind की लाइन दर्शा रही है। ओवरऑल मीडियम साइज की Mind लाइन अच्छी मेमोरी को दर्शाती है और काफी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी को ये यहाँ पर इंडिकेट करती हुई नजर आ रही है। आगे बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन काफी अच्छी लंबाई में लगभग इस एरिया तक पहुंचती हुई 75 से 80 के बीच की एज रहने की संभावनाएं काफी अच्छी इनकी लाइन ऑफ लाइफ है, कोई भी दिक्कत मेजर प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही। यहाँ पर फिश का सिंबल बनना बहुत अच्छा माना जाता है। लंबी दूरी की यात्राएं, इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएं, अचानक धन लाभ लाइफ में होने की संभावनाओं को प्रबल कर देती है ऐसा फिश का सिंबल। और अगर हम वीनस की बात करें, शुक्र पर्वत की बात करें, तो यह शुक्र का एरिया है, उभरा हुआ शुक्र पर्वत व्यक्ति को एंटरटेनमेंट में इंटरेस्ट दिलवाता है, लग्जरीज लाइफ में रहती हैं, हर तरह की सुख सुविधाएं मिल जाती हैं। लेकिन अगर इस पर्वत के ऊपर आड़ी रेखाएं मौजूद हों, जैसी ये छोटी-छोटी रेखाएं हैं, तो मैरिड लाइफ में थोड़ी इंस्टेबिलिटी रहने की संभावनाओं को भी बढ़ा देती हैं। परिवार से मिलने वाले सुखों में थोड़ी सी कमी आ सकती है, लेकिन ओवरऑल कोई मेजर इशू यहाँ पर इनके शुक्र माउंट के जरिए नजर नहीं आ रहा। और अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की, तो यह जो एरिया है चंद्र पर्वत का एरिया, यहाँ पर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है, जिस वजह से कोई भी मेजर इशू चंद्र पर्वत के जरिए एंग्जाइटी जैसी प्रॉब्लम्स नहीं रहेंगी, क्योंकि इनका जो इनकी Mind लाइन है वो भी मीडियम साइज और बिल्कुल स्ट्रेट है। तो काफी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी यहाँ पर इनके हाथ की रेखाओं से मैं देख पा रहा हूँ। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।